हेलो दोस्तों, this is Sangeeta from HomeMaker's Regime. आज मैं आपके साथ फ्रेश applecake का रेसिपी शेयर कर रही हूँ और ये applecake हम गेहूं के आटे के साथ बनाएंगे। एप्पल, गेहूं का आटा और वॉलनट्स इस cake को हेल्दी और रिच बनाता है। रेसिपी की शुरुआत हम एप्पल से करते हैं। तीन एप्पल मैंने ले लिया है, धोकर साफ़ करके और इसे हम छील के तैयार कर लेंगे। एक ग्रेटर के हेल्प से हम तीनों एप्पल को ग्रेट कर लेंगे। एप्पल बहुत जल्दी काला पड़ जाता है तो हमें इसे जल्दी जल्दी करना है। इस रेसिपी के लिए हमें फ्रेश एप्पल ही चाहिए, ऐसा कुछ नहीं। अगर आपके पास पुराना एप्पल है तो उसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं और एप्पल का बीज का पोर्शन हम फेंक देंगे। एप्पल ग्रेट करने के बाद हम इसमें आधा चम्मच दालचीनी का पाउडर डालेंगे। एप्पल के साथ दालचीनी का फ्लेवर बहुत अच्छा जाता है। अब हम इसमें दो चम्मच गेहूं का आटा डालेंगे। ऐसा करने से एप्पल काला नहीं होगा और मोस्ट इम्पॉर्टेंट इसमें जो मॉइस्चर है वो भी सोक कर लेगा आटा। नॉर्मली नींबू का रस हम यूज़ करते हैं एप्पल को काला होने से बचाने के लिए। यहाँ पर अगर हम नींबू डालें तो ये और भी ज़्यादा मॉइस्ट हो जाएगा। अगला स्टेप है ड्राई ingredient की तैयारी करना और इसके लिए हमने दो कप आटा ले लिया है। ये सारे ड्राई ingredient को हमें दो से तीन बार छान लेना है। छानने से ड्राई इंग्रेडिएंट्स मिक्स हो जाते हैं और cake लाइट और फ्लफ़ी भी बनता है। वन फोर्थ कप हमने कोको पाउडर ले लिया है। एक टेबलस्पून हम baking पाउडर ले लेंगे। स्पून को इस तरह से फ्लैट करके लीजिएगा। मेजरमेंट हमेशा परफेक्ट होना चाहिए। अब हम एक टीस्पून baking सोडा लेंगे। जब हम फ्रूट cake बनाते हैं तो baking सोडा डालना बहुत ज़रूरी है। baking पाउडर से baking सोडा हमेशा कम होना चाहिए। इसे मैंने तीन बार छान लिया है। अब वेट ingredient की तैयारी करते हैं। वन फोर्थ कप तेल और आधा कप दही हमें फेंट लेना है। ध्यान से दही का पूरा पानी निकाल के फिर दही को ऐड करें। baking के लिए जब भी तेल इस्तेमाल करें उसमें स्ट्रॉन्ग फ्लेवर या स्मेल ना हो। हम ये cake एगलेस बना रहे हैं तो अंडे को हमने दही के साथ सब्सटीट्यूट किया है। cake बनाने के लिए जब हम तेल इस्तेमाल करते हैं तो ये तेल वाला cake हमें काफ़ी दिनों तक फ्रिज में रख सकते हैं। बटर से बनाया हुआ cake हार्ड हो जाता है, लेकिन तेल से बनाया हुआ cake एकदम मॉइस्ट और सॉफ्ट रहता है।
इसे दो तीन मिनट के लिए फेंटने के बाद आप देखेंगे ये काफ़ी सॉफ्ट और फ्लफ़ी दिख रहा है। अब हम इसमें एक चम्मच नमक डालेंगे। जब हम अनसॉल्टेड बटर या तेल इस्तेमाल करते हैं तो थोड़ा नमक डालना ज़रूरी है। अब हम इसमें दो कप पीसी हुई चीनी ऐड करेंगे। चीनी का सब्सटीट्यूट आप पाउडर जैगरी से भी कर सकते हैं, जिससे cake और भी हेल्दी हो जाएगा। चीनी डिज़ोल्व हो जाए तब तक मिक्स करेंगे। अब इस बैटर की कंसिस्टेंसी मेंटेन करने के लिए हम यहाँ पर पानी का इस्तेमाल करेंगे। पहले मैंने यहाँ पर वन फोर्थ कप पानी डाल दिया है। इसे एक बार हम मिक्स कर लेंगे। ऐसा करने से सारे ingredient अच्छे से मिक्स हो जाते हैं। अब हम इसमें ड्राई ingredient मिक्स करेंगे। इसे भी हम दो बैच में मिक्स करेंगे। दो से तीन बैच करके अगर मिक्स करेंगे आप तो ये अच्छे तरह से मिक्स होगा और लम्प्स नहीं आएंगे। अब ड्राई ingredient मिक्स करते हैं तभी हमें बहुत ही ध्यान से मिक्स करना है, स्लोली मिक्स करना है और कट एंड फोल्ड मेथड से मिक्स करना है, क्योंकि जो भी एयर हमने इसके अंदर इनकॉर्पोरेट किया है वो निकलना नहीं चाहिए और साथ ही में सारे ड्राई ingredient भी अच्छे से मिक्स होनी चाहिए। अब हमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी भी ऐड करना है और मिक्स करते रहना है। पानी को भी हम दो से तीन बैच में डालेंगे। पानी अगर हमने एक साथ डाल दिया तो हो सकता है कि बैटर बहुत ही पतला हो जाए, तो हमें कंसिस्टेंसी चेक करते हुए पानी को ऐड करना है। बैटर का कंसिस्टेंसी थिक होता है लेकिन फ्लोई होता है और स्मूथ होता है।
आप बैटर का कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। इसी तरह का बैटर तैयार होना चाहिए।
इस स्टेज में एक चम्मच आप एप्पल एसेंस डाल सकते हैं। अगर एप्पल एसेंस नहीं है तो फ्रूट एसेंस भी चलेगा। एक होम मेकर के लिए ये टिप है, अलग-अलग फ्रूट के एसेंस ख़रीदने के बजाय आप एक मिक्स फ्रूट एसेंस ख़रीद लीजिए जो कोई भी फ्रूट के फ्लेवर के लिए यूज़ कर सकते हैं। मैदा से आटा पानी ज़्यादा सोक करता है। बेक करने से पहले इसका कंसिस्टेंसी ज़रूर चेक कर लीजिए। मुझे यहाँ पर ऑलमोस्ट एक कप के करीब पानी लगा और एक कप में से थोड़ा पानी बच गया है। शुरू में जो एप्पल हमने ग्रेट करके रखा था वो हम अभी इस बैटर के साथ मिक्स करेंगे। ये ग्रेटेड एप्पल थोड़ा लंपी और मॉइस्ट है, इसीलिए हमें इसे मिक्स अच्छे से करना है, नहीं तो ये सारा एप्पल का लेयर cake के बॉटम में सेट हो जाता है। इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इसी बीच मैंने ओटीजी को प्रीहीट करने लगा दिया है। 190 डिग्री में 10 मिनट तक प्रीहीट करना है। ये 10 इंच वाला cake है, उसी हिसाब से हमने baking टिन ले लिया है और आटे के साथ ग्रीस कर लिया है। अब हम इसमें अपना cake का बैटर डाल देंगे।
एक बार हम टैप कर लेंगे ताकि सारा एयर बबल्स निकल आए और बैटर इवनली चारों तरफ स्प्रेड हो। अब इसके ऊपर हम दिल खोल के अखरोट डालेंगे। वॉलनट को छोटे टुकड़ों में काट लीजिए। अच्छी क्वांटिटी में हम वॉलनट्स को इसके ऊपर स्प्रेड करेंगे। ये तो आपका चॉइस है, अगर आप इसे बैटर के साथ मिक्स करके भी डालना चाहते हो तो आप डाल सकते हैं। मैंने सिर्फ टॉप लेयर में डाला है ताकि ऊपर का लेयर में वॉलनट का क्रंच हो और अंदर एप्पल का सॉफ्टनेस। ये cake बहुत ही इजी और हेल्दी है। आप इसे रेगुलरली बना सकते हैं और बच्चों के साथ एंजॉय कर सकते हैं। मैंने इस cake को 35 मिनट्स के लिए 190 डिग्री पे ओटीजी में बेक किया है। cake बेक होने के बाद 35 मिनट्स के बाद मैंने उसे रैक पे निकाल के ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था और अब ये ठंडा हो चुका है। अब हम इसे डिमोल्ड करेंगे। पहले इसके कॉर्नर को हम डिटैच कर लेते हैं एक चाकू की मदद से। इस cake में मैंने बटर पेपर या पार्चमेंट पेपर का इस्तेमाल नहीं किया है। डायरेक्ट टिन को मैंने आटे से ग्रीस किया था। अब इस टिन को हम उल्टा करके इसका cake निकाल लेंगे। देखते हैं कैसा बना है। वाह, बहुत ही खूबसूरत। इस cake को आप ज़रूर बनाइए, कितना सॉफ्ट बना है। ये एक बड़ा cake है तो इसे हमें केयरफुली हैंडल करना है जब हम इसे टर्न करते हैं। इस cake को हमने आइसिंग नहीं करना है। इस cake को हम डेजर्ट के रूप में खा सकते हैं आइसक्रीम के साथ। बच्चों को आप टिफ़िन में दे सकते हैं। इसे टी टाइम स्नैक के तौर पे ले सकते हैं। अब मैं इसे कट करके दिखाती हूँ। आप सबको ये रेसिपी पसंद तो आया ना? अगर आप अभी तक मेरा वीडियो देख रहे हैं इसका मतलब आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब भी करना ना भूलें अगर आपने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो। और इस तरह का cake अगर आपने कहीं देखा है या खाया है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए कहाँ पर, और ये cake का रेसिपी आपको कैसा लगा। आप अपना रेसिपी या मेरा रेसिपी बना के मेरे फेसबुक पेज में शेयर कर सकते हैं और उसके लिए आपको मेरा फेसबुक पेज ज्वाइन करना होगा। ये देखिए कितना खूबसूरत पीस है, टेम्पटिंग लग रहा है कि नहीं? तो आप कब बना रहे हैं? मेरे फेसबुक पेज का लिंक के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं। Thank you.